Hello friends, welcome to my channel Kiran Zaika. आज मैं शेयर करूंगी मेथी मटर मलाई की रेसिपी। इसे मैं फ्रेश मटर और फ्रेश मेथी के साथ बनाने वाली हूँ। इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा होगा। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आपको मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। मेथी मटर मलाई बनाने के लिए मैं ले रही हूँ मेथी। मैंने डंठल को निकाल दिया है और सिर्फ पत्ते ही रखे हैं, तो ये डेढ़ कप के करीब है। इसे मैंने अच्छे से साफ कर लिया है धोकर, और ये डेढ़ कप मटर है। कटोरी से देखेंगे तो छोटा कटोरी से दो कटोरी मटर है। और कुछ मसाले मैं तैयार करूंगी, दो प्याज, एक टमाटर, धनिया पत्ती और काजू। इसका हमें पेस्ट बनाना है दरदरा। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम कढ़ाई गरम करेंगे। हल्का गरम हो चुका है, अब हम इसमें तेल डाल देंगे। टू टेबल स्पून के करीब हम इसमें तेल डालेंगे। मैं यहाँ पे शाही जीरा ले रही हूँ। अगर आपके पास शाही जीरा नहीं है तो आप नॉर्मल जीरा ले सकते हैं। एक तेज पत्ता डाल रही हूँ। अब मैंने जो पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन जाए तब तक हमें भूनना है। अब मैं इसमें डालूंगी भुना हुआ जीरे का पाउडर वन टीस्पून, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। अब इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे और मसाले को अच्छे से भून लेंगे। और मसाला देखिए अच्छे से भून चुका है, इसमें से बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है। इस वक्त हम डाल देंगे मेथी का साग। इसे आपको काट कर डालने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही जल्दी गल जाता है। और हम मटर भी डाल देंगे। मैंने फ्रेश मटर ही लिया था, मैंने इसे मटर को निकाल कर और फ्रिज में रख दिया था। आप फ्रोजन मटर भी ले सकते हैं। अब मैं इसमें नमक ऐड करूंगी, वन एंड हाफ टी स्पून लूँगी। साथ ही मैं चुटकी भर चीनी भी डालूंगी, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। सारे मसाले मैंने डाल दिए। लास्ट में हम हाफ टी स्पून डालेंगे गरम मसाला। अब हमें इसे एक मिनट के लिए भुनना है। अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे।
मटर को पकने में वक्त नहीं लगता है, ये फ्रेश मटर है। तो हम 10 मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे और बीच में एक बार इसे हम देख लेंगे। फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और इसे ढक देंगे। इसे हमें 10 मिनट तक ढक कर ही पकाना है। 10 मिनट हो चुका है, अब हम देख लेते हैं। देखिए हमारा सब्जी बहुत ही अच्छे से बन चुका है और ये बहुत ही अच्छे से साइड से तेल निकल गया है। और आप इसकी ग्रेवी को देख सकते हैं और बहुत ही अच्छे से बना है। अब हम तेज़ पत्ते को हटा देंगे। हमें इतनी ही थिक चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं चाहिए। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे क्रीम यानी मलाई। ये मैंने घर का निकाला हुआ मलाई रखा है, इसे अच्छे से मैं फेंट लूँगी और इसमें डाल दूँगी। अगर आपके पास मलाई नहीं हो तो आप अमूल का फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है हमारा मेथी मटर मलाई। मिक्स करने के बाद हम एक मिनट के लिए इसे ढक देंगे, जिससे इसका कलर बहुत ही अच्छा है। अब फाइनल हम ये डालेंगे कसूरी मेथी, हाथ से इस तरह से करके फिर डालेंगे। ये रेसिपी बहुत ही आसान है, इसे आप बनाइए और इसे आप रोटी के साथ, पराठा के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी मेथी मटर मलाई की रेसिपी और बहुत ही अच्छा बना है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। मेरी रेसिपी अगर पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मैं फिर मिलूँगी नई रेसिपी के साथ।